Hello friends, welcome back to another video. इस वीडियो में हम जानेंगे कि गुमा हुआ फ़ोन अपना फ़ोन कैसे वापस पा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी गुजारिश करना चाहता हूँ, चैनल में नहीं हुआ तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना, और कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट में छोड़ देना। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स आपका मोबाइल अभी आपके हाथ में है, यानी गुम नहीं हुआ है, तो आप एक सेटिंग एक बार चेक कर लीजिए, क्योंकि गुम होने के बाद फिर से पाने के लिए आसान हो जाता है। तो एक बार देख लीजिए, सेटिंग में जाना है और प्राइवेसी में जाना है और find my phone का ऑप्शन जो होता है उसको इनेबल कर देना है। तो चलिए फ्रेंड्स, जब गुम हो जाता है तो कैसे फाइंड आउट करते हैं उसके लिए जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स आजकल के जो भी नए फोन आ रहे हैं उसके अंदर डिफॉल्टली find my phone का ऐप जो होता है वो इनबिल्ड आ रहा है, डिफॉल्ट ऐप सेट होके आ जा रहा है। तो इसके जरिए हम हमारा फ़ोन फाइंड आउट कर सकते हैं, यानी कहाँ पे गुम हुआ है, कहाँ पे है, उसके बारे में जान सकते हैं। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में find my phone नहीं है, प्ले स्टोर में जाके इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, गुमा हुआ फ़ोन को कैसे देखते हैं उसके बारे में जान लेते हैं। मेरे पास फिलहाल दो मोबाइल फ़ोन है, एक है Realme X3 है, एक है Redmi Note 4 है। इसके अंदर डिफॉल्ट नहीं है, इसके अंदर प्री इंस्टॉल ऐप नहीं है find my phone, तो इसके अंदर मैंने इंस्टॉल कर चुका हूँ, एक बार आप भी कर ले सकते हैं। और इसके अंदर प्री इंस्टॉल है, तो इसके ज़रिए हम कैसे फाइंड आउट करते हैं देखते हैं। ये मोबाइल फ़ोन मेरा गुम हो चुका है फिलहाल, ऐसे समझेंगे। तो ये मोबाइल फ़ोन को रखते हैं और इससे फाइंड आउट करते हैं, जो पुराना मोबाइल फ़ोन होता है उससे फाइंड आउट करते हैं। पहले क्या करना है, find my phone का जो ऐप एप्लीकेशन होता है वो इंस्टॉल कर लेना है। मैं इंस्टॉल करके रख चुका हूँ, तो आप जाके प्ले स्टोर से डायरेक्टली ये find my phone होता है और फाइंड डिवाइस भी होता है, वो इंस्टॉल कर लीजिए। ये गूगल की तरफ से आता है। तो इसके अंदर जो ओके करने पर इसके अंदर जो पहला ऑप्शन आता है, अगर आपका आसपास में अपना मोबाइल गुम हो चुका है, आपके फ्रेंड का मोबाइल है, तो आप क्या करना है, गेस्ट लॉगिन कर लेना है और ईमेल आईडी आप जो अपना नया मोबाइल ऑन करने टाइम अपना ईमेल आईडी डाल चुके होंगे, वो उस मेल आईडी को इस यहाँ पे एंटर कर लेना है। एक ही ईमेल आईडी सबके अंदर एंटर कर चुका हूँ, तो ये यहाँ पे मैं कंटिन्यूस एज ए जो पहला प्रीमियर होता है उसके अंदर ही कंटिन्यू करता हूँ। और यहाँ पे पासवर्ड हमेशा मांगेगा, जैसे कि हमारा जो ईमेल आईडी हमने गेस्ट लॉगिन हो रहे हैं फिर भी हमारा पासवर्ड मांगेगा, उसको पासवर्ड डाल देना है। पासवर्ड एंटर करने पर साइन इन कर लेना है और यहाँ पे अलो दबाना है। जब हमारा एप्लीकेशन पहली बार इंस्टॉल कर चुके हैं तो ये अलो एप्लीकेशन मांगेगा, इसको अलो कर लेना है। और आपका मोबाइल का फ़ोन का जो लोकेशन होता है वो यहाँ पे बता दे रहा है, जैसे कि आप देख सक रहे हैं यहाँ पे स्क्रीन पे। यहाँ पे फिलहाल मेरा जो इसका जो मैं हाथ में पकड़ा हूँ ये Redmi Note 4 का, इसका लोकेशन बता रहा है। तो मेरे को यहाँ पे मोबाइल ऑप्शन भी बता रहा है, जितने मोबाइल में ये ईमेल आईडी एंटर कर चुका हूँ उतने मोबाइल यहाँ पे बताएगा। तो मेरे को क्या करना है, ये Realme X2 का जो साइड में है इसको ओके कर लेता हूँ और इसका भी बता रहा है, यानी इसको यहाँ पे इसको कनेक्शन नहीं है कुछ भी, यहाँ पे सेपरेट पकड़ा चुका हूँ और यहाँ पे सेपरेट पकड़ा हूँ, दो फ़ोन अलग अलग से पकड़ा हूँ। तो फिर भी यहाँ पे देखो, यहाँ पे बता रहा है बैटरी परसेंटेज 90 है और जियो का सिम बता रहा है। तो इसको क्या करना है, प्ले साउंड, यानी हमारा आसपास में हमारा गुम हो चुका है, 5 मिनट के अंदर अंदर हम जान लेते हैं कि हमारा मोबाइल फ़ोन गुम हो चुका है। तो उसके लिए फाइंड आउट करने के लिए कोई भी साइलेंट में नहीं, साइलेंट भी होगा तो आपका मोबाइल ये रिंग हो जाएगा। तो उसके लिए क्या करना होगा, तो ये जो प्ले साउंड का ऑप्शन आ रहा है इसको ओके कर लेना है। जैसे ही वो को करेंगे इसके अंदर प्ले होना चालू हो जाएगा। आप साइलेंट में भी रखो, फुल वॉल्यूम से ओपन हो जाएगा। जैसे हमारा मोबाइल फ़ोन फाइंड आउट कर लेंगे तो ये जो पावर ऑफ का की होता है उसको प्रेस करने पर ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ से भी हो जाएगा प्ले, यहाँ पे प्ले साउंड हो जाएगा और फिर यहाँ पे स्टॉप बता रहा है, फिर स्टॉप भी कर देंगे, दोनों भी हो जाता है। और यहाँ वरना यहाँ से भी कर सकते हैं, यहाँ पे से भी ऑफ कर सकते हैं। तो ये होगा यहाँ पहला तरीका फ्रेंड्स। अगर आपका मोबाइल आसपास में भी नहीं है, गुम होके एक दिन हो रहा है, आप फाइंड आउट नहीं कर सकें, तो आपको क्या करना है, सिक्योर डिवाइस, यानी यहाँ पे सिक्योर डिवाइस सेकंड ऑप्शन होता है, इसको ओके कर लेना है। और यहाँ पे क्या करना है, लास्ट स्क्रीन मैसेज, यानी आपका मोबाइल फ़ोन कहीं भी गुम हो चुका है तो उस बंदे के पास, किसी भी बंदे के पास जाएंगे तो उसके पास लॉक ऑन नहीं होगा, यानी वो हमारा तो पासवर्ड होगा, तो हमारा पासवर्ड होने से वो मोबाइल के अंदर एंट्री नहीं कर सकता है और हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स नहीं देख सकता है। तो उसके लिए क्या करना है, मैसेज छोड़ना है। एक मैसेज यहाँ पे लिखने का आएगा। यहाँ पे जैसे ही हमारा मोबाइल फ़ोन, यहाँ पे हमारा मोबाइल फ़ोन फाइंड कुछ भी लिखना है और नीचे हमारा मोबाइल नंबर भी दे सकते हैं, यानी हमारा मोबाइल जिसके पास भी होगा वो हमारा नंबर उसको यहाँ पे डिस्प्ले पे शो होगा। जैसे वो डिस्प्ले पे शो होगा और लॉक होगा, लॉक ओपन नहीं होगा, सिक्योर हो जाएगा डिवाइस, यानी हमारा डिवाइस कुछ भी काम नहीं करेगा, लेकिन वो मैसेज दिखाता रहेगा। तो यहाँ पे कर सकते हैं फ्रेंड्स। और तीसरा जो ऑप्शन होता है, फिर भी आपका मोबाइल नहीं मिल रहा है, आपने जान लिया है कि अपने मोबाइल नहीं पा सकते हैं, तो तीसरा क्या ऑप्शन होता है, एरेज डिवाइस, यानी आपका जितना भी डाटा उसके अंदर मोबाइल में स्टोर होगा सब कुछ एरेज हो जाएगा। तो इससे क्या होता है कि हम जिसने भी हमारा मोबाइल पा चुका है उसने हमारा मोबाइल का जो प्राइवेसी होते हैं, फोटो वीडियो सब कुछ, ये सब कुछ डिलीट हो जाते हैं और एरेज हो जाता है, तो वो उसने हमारा जो पर्सनल डाटा होता है उसको एक्सेस नहीं कर सकता है। तो ये था इजी तरीके से हमारा मोबाइल फ़ोन पाने का तरीका फ्रेंड। तो इसी तरीके को हमारे सिस्टम पे भी कर सकते हैं, जैसे कि आपके पास लैपटॉप और सिस्टम भी होगा तो आप वहाँ से भी कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, सिस्टम में कैसे करते हैं उसके बारे में देख लेते हैं। हमें सिस्टम पे ओपन कर लेना है, क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है सिस्टम में।
और फिर जाना है यहाँ पे, जब हमारे जैसे ही क्रोम ब्राउजर ओपन करते हैं राइट साइड में हमारा ईमेल आईडी का जो फोटो होगा वो बता देगा और साइड में ऐप्स बताएगा, गूगल ऐप्स, वहाँ पे क्लिक कर लेना है। और साथ ही साथ यहाँ पे अकाउंट डिटेल बताएगा, जैसे जो अकाउंट जो फोटो होता है हमारा इमेज ईमेल आईडी पे वो बता रहा है, उसको ओके कर लेना है अकाउंट का। और ये जैसे अपना पूरे डिटेल डाटा ओपन हो जाता है, पर्सनल इन्फो डाटा और सिक्योरिटी ओपन हो जाता है। तो इस क्या करना है, सिक्योरिटी में ओके कर लेना है और नीचे जाना है एकदम। तो यहाँ पे हमारा जो ईमेल आईडी है जहाँ जहाँ पे भी लॉगिन हो चुका है वो डिटेल बताएगा हमको। तो यहाँ पे दो मोबाइल फ़ोन में लॉगिन हो गया और एक सिस्टम में भी लॉगिन हुआ है मेरा ईमेल आईडी। तो क्या करना है, मुझे Realme X2 find out करना है, तो इसको ओके कर लेते हैं। इसको ओके कर लेने पर ऐसे बताएगा, जैसे फाइंड ए लॉस्ट फोन बताएगा और don't recognise device भी बताएगा। तो हमें क्या करना है, फाइंड आउट कर लेना है। तो यहाँ पे दूसरा विंडो ओपन हो जाएगा। जैसे ही दूसरा विंडो ओपन होगा तो पासवर्ड मांगेगा, हमारा पासवर्ड एंटर कर लेना है। और यहाँ पे फिर से एक बार ऑप्शन मांगता है, जो जितने भी मोबाइल हम लॉगिन हो चुके हैं तो पूरे सारे मोबाइल लॉगिन बताएगा, तो इसको ओके कर लेना है। तो यहाँ पे same mobile as it is जैसे मोबाइल में बता चुका है, जैसा मोबाइल में प्ले साउंड सिक्योरिटी डिवाइस वो भी बता देता है। जैसे मैप भी हमारा मैप पे सर्च करना चाहते हैं, हमारा मोबाइल लोकेट करना चाहते हैं तो वो भी बता देगा। तो हमारा लेफ्ट साइड में हमारा जो ऑप्शन होता है वो भी बता देता है। जैसे यहाँ पे प्ले साउंड पे दबा देते हैं हम, यहाँ पे प्ले साउंड क्लिक कर लेते हैं तो इसके अंदर रिंग होना चालू हो जाएगा। और जैसे ही स्टॉप कर देते हैं, जैसे बता चुका हूँ मैं, जो फाइंड आउट करने पर हमारा जो पावर बटन होता है उसको दबाने पर ऑफ हो जाता है। तो यहाँ से भी जब सिस्टम से भी ऑफ कर सकते हैं। तो ये तो हो गया find out, same as it is बाकी के चीज़ आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो। जैसे हमारा मोबाइल फ़ोन बहुत बार लॉस होने के चांसेस रहते हैं, कहीं रख के भूल भी जाते हैं हम, तो उसके लिए हमारा फाइंड आउट करना भी आसान हो जाता है। जैसे कि हमारा मोबाइल फ़ोन कहीं भी घर पे भी कहीं भूल जाते हैं तो बच्चे लेके भी कहीं भी रख देते हैं, तो हमारा दूसरा फैमिली मेम्बर का दूसरा मोबाइल फ़ोन लेके हमारा आसान तरीके से हमारा मोबाइल फ़ोन फाइंड आउट करते हैं। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको इस वीडियो में कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिला होगा। तो आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ जानकारी मिली हो तो लाइक ठोक देना, और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को शेयर कर देना, और कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट में छोड़ देना। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में। Until then bye bye and see you soon.